अभी हमने न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम का फॉर्मूला देखा। अब हम इस फॉर्मूले को सदिश रूप में देखते हैं, क्योंकि बल एक सदिश राशि है तो इस सूत्र को सदिश के रूप में भी लिखा जाता है। इसका सदिश रूप क्या होगा? इसके लिए हम दो पिंड लेते हैं, m1 और m2, और इसको हम एक निर्देशांक फ्रेम के अंतर्गत अध्ययन करेंगे, क्योंकि जब दिशा की बात करेंगे हम लोग तो एक दिशा को निर्धारित करने के लिए हमको कोऑर्डिनेट फ्रेम की आवश्यकता होगी। मान लीजिए हमने दो पिंड लिए थे, जिनमें से एक का द्रव्यमान m1 है और दूसरे का द्रव्यमान m2। तो हम इनमें से एक पिंड को इस निर्देश फ्रेम के मूल बिंदु पर रखते हैं, ताकि हमको दूसरे पिंड को इसके सापेक्ष प्रदर्शित करने में आसानी हो और हम इसमें दिशा अच्छी तरह से ज्ञात कर सकें। तो इस प्रकार हमने एक पिंड को इस निर्देश फ्रेम के मूल बिंदु पर रखा है। अब मान लीजिए इससे r दूरी पर, मतलब इसको हम r सदिश से दर्शा रहे हैं, दूसरा पिंड है m2। अब m1 m2 पर आकर्षण बल लगाएगा, वैसे m2 भी m1 पर आकर्षण बल लगाएगा। मान लीजिए हम इस m1 पर m2 के द्वारा लगने वाले आकर्षण बल को F12 से प्रदर्शित करते हैं और इस आकर्षण बल की दिशा m2 की तरफ होगी, क्योंकि m2 m1 को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। जैसे कि हमने देखा कि r एक स्थिति सदिश है। अब इस r सदिश की दिशा में यदि हम इकाई सदिश लें तो ये r cap आगे की ओर होगा। हमने यहाँ पे इकाई सदिश इसलिए लिया है बच्चों, क्योंकि जब हम आगे सूत्र लिखेंगे तो हमें सदिश के रूप में दर्शाने के लिए इस इकाई सदिश की आवश्यकता होगी। अब इस बल को यानी F12 को हम न्यूटन के सूत्र अनुसार लिख सकते हैं G M one M two upon R square. अब इसकी दिशा क्या है? ये एम टू की ओर आकर्षित हो रहा है, मतलब इस दिशा में यदि इकाई सदिश देखें तो ये आर कैप है, तो हम यहाँ पर आर कैप लिख देंगे। अब ऐसे ही हम दूसरे पिंड के लिए देखते हैं, यानी m2 के लिए। m2 को m1 अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, तो इस बल को हम F21 के रिप्रेजेंट करेंगे और F21 बराबर होगा G M one M two upon R square. अब इसकी दिशा क्या होगी? हम देख रहे हैं कि m2 m1 की ओर आकर्षित हो रहा है और इसकी दिशा इस आर सदिश के विपरीत है। तो आर कैप यदि हम इकाई सदिश ले रहे थे इस आर सदिश की दिशा में, तो इसके विपरीत इकाई सदिश हम लेंगे तो ये माइनस साइन से रिप्रेजेंट किया जाएगा, तो हम लिखेंगे माइनस आर कैप और इस प्रकार F21 बराबर हो जाएगा माइनस एफ वन टू।
और यहाँ से हम देखें तो ये न्यूटन की गति का तीसरा नियम है। न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार हम जानते हैं कि एक पिंड यदि किसी दूसरे पिंड पर बल लगाती है तो दूसरा पिंड भी पहले पिंड पर उतना ही बल लगाता है, बराबर और विपरीत दिशा में होता है। तो यहाँ पर भी यह जो न्यूटन के गति के तीसरे नियम से जो निष्कर्ष निकला था, ये गुरुत्वाकर्षण नियम में भी लागू होता है। और इसके अनुसार हम देखें तो एक पिंड यदि दूसरे पिंड को आकर्षित करता है तो दूसरा पिंड भी पहले पिंड को उतने ही बल से आकर्षित करेगा, पर ये दोनों ही बल की दिशा एक दूसरे के विपरीत होगी। तो इस प्रकार हमने देखा कि न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम न्यूटन की गति के तीसरे नियम का पालन करता है। ये जो न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम है, ये अध्यारोपण के सिद्धांत पर भी आधारित है। हम जानते हैं बच्चों कि ये आकर्षण बल है और बल एक सदिश राशि होती है और किसी एक पिंड पर यदि बहुत सारे बल कार्य करते हैं, सभी बल की अपनी अपनी दिशा है क्योंकि सभी सदिश राशि हैं, तो उस पिंड पर जो कुल बल होगा वो सभी सदिशों का कुल योग होगा, सदिश योग होगा। यहाँ पर अध्यारोपण का सिद्धांत हम न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम पर भी लगाएंगे। मान लीजिए हम एक पिंड ले रहे हैं m1 और इसके साथ साथ हम एक और पिंड ले रहे हैं m2 और हम जानते हैं न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियतांक न्यूटन के गति के तीसरे नियम का भी पालन करता है। तो m1 जितना बल लगाएगा m2 पर, m2 भी m1 पर उतना ही बल लगाएगा। ये दोनों बल बराबर होंगे और एक दूसरे के विपरीत होंगे। मान लीजिए हम यहाँ पर एक पिंड ले रहे हैं m1, अब सदिशों की बात कर रहे हैं तो इस m1 पिंड को हम एक निर्देश फ्रेम में दर्शाते हैं और इस m1 को हम इस निर्देश फ्रेम के मूल बिंदु पर रख देते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर एक पिंड है m2 जो कि इस m1 से मान लीजिए इस r दूरी पर है और ये m1 और m2 के बीच की दूरी है, इसलिए मैं इसे सदिश r to one से दर्शा रही हूँ। अब इस m1 पर m2 के द्वारा आकर्षण बल लगेगा, m1 भी m2 को अपनी ओर आकर्षित करेगा। फिलहाल हम बात कर रहे हैं m1 पर लगने वाले बल की, तो ये इसकी दिशा कैसी होगी? ये m2 की ओर होगी। हम एक स्थिति सदिश लेते हैं जो कि इसी r21 की दिशा में है, इसे r21 cap से दर्शाएंगे। तो यहाँ पर जो बल लग रहा है F12, उसे हम दर्शाएंगे G M2 M1 R21 cap upon R21 का स्क्वायर।
अब मान लीजिए हम एक और पिंड लेते हैं M3। ये M3 भी M1 को अपनी ओर आकर्षित करेगा, M1 भी M3 को अपनी ओर आकर्षित करेगा, पर ये तीसरे पिंड M3 के आने के कारण इस M1 और M2 के बीच में जो आकर्षण बल लग रहा था उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम का हमने जब सूत्र देखा तो वो था F बराबर G M one M two upon R square, और हमने यह देखा था कि ये जो बल है ये दोनों पिंडों के द्रव्यमान और उनके बीच की दूरी पर निर्भर कर रहा है। इसके बीच में कौन सा माध्यम है या इसके साथ कौन सा अन्य पिंड है उस पर निर्भर नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर ये जो दो पिंड थे M1 और M2, इनके बीच में जो बल लग रहा है वो एज it is रहेगा। यहाँ पर माध्यम को बदल दो तो भी कोई फर्क नहीं आएगा, यहाँ पर कोई अन्य तीसरा पिंड भी ला दे, चौथा पिंड भी ला दे, तो भी इन दोनों के बीच में जो बल कार्य कर रहा है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन ये है कि जो पिंड है M1 वो अब M3 को भी अपनी ओर आकर्षित करेगा, और इतना ही नहीं, ये M2 और M3 ये भी एक दूसरे को अपनी ओर आकर्षित करेंगे। लेकिन फिलहाल हम यहाँ पर बात कर रहे हैं M1 पर लगने वाले बल की, तो हम यहाँ पर M2 और M3 के बीच में जो बल कार्य कर रहा है उसको भी इग्नोर कर रहे हैं, पर ऐसा नहीं है कि उसमें बल कार्य नहीं कर रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम फिलहाल M1 को फोकस कर रहे हैं, इसलिए इस पर लगने वाले बल की बात करते हैं। तो M1 पर M3 के द्वारा लगने वाला बल की दिशा इस तरफ होगी, जबकि M3 पर लगने वाले बल की दिशा M1 के कारण इस तरफ होगी। अब हमको M1 पर बल की गणना करनी है, तो इसे मैं लिख सकती हूँ G M three M one R three one cap upon R three one square, जहाँ पर R three one M one से लेकर एम थ्री के बीच की दूरी है। अब मान लीजिए हम एक और पिंड ले आते हैं, एम फोर ले आए, और जैसे कि मैंने पहले भी डिस्कस किया है कि और कोई भी पिंड ले आए, बाकी पिंडों के बीच में जो आकर्षण बल लग रहा है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में भी बल कार्य करेगा, ये भी बल आकर्षण होगा। तो M1 पर जो M4 के द्वारा बल कार्य कर रहा है उसको मैं दर्शाती हूँ F14 से, और इसकी दिशा इस ओर होगी, मतलब M4 की ओर होगी, जबकि M1 जो M4 पर आकर्षण लगा रहा है उसकी दिशा M1 की ओर होगी। तो M1 पर जो M, M4 बल लगा रहा है उसकी बात कर रहे हैं हम लोग, इसको हम दर्शाएंगे G M four M one R four one cap. R four one की कैप की दिशा जो होगी वो एम वन से लेकर एम फोर की ही ओर होगी, क्योंकि एम फोर अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, अपॉन आर फोर वन स्क्वायर. और अध्यारोपण के सिद्धांत से इस एम वन पर लगने वाला कुल बल, मान लीजिए मैं एफ वन लिखती हूँ, तो एफ वन बराबर होगा इन सभी बलों का सदिश योग, क्योंकि सारे बल की अपनी अपनी दिशा है और यहाँ पर जब हम लोग योग करेंगे तो ये सदिश योग होगा। तो एफ वन बराबर होगा G M two M one R two one cap upon R two one square, plus G M three M one R three one cap upon R three one square plus G M four M one R four one cap upon R four one square. और इस प्रकार अगर पांचवा पिंड भी ले आते, छठवां पिंड भी ले आते, तो जितने भी बल इस एम वन पर काम कर रहे हैं उसकी दिशा के साथ हम इसका योग करते जाते, और यही अध्यारोपण का सिद्धांत है। और इस प्रकार हम देखें न्यूटन के इस गुरुत्वाकर्षण बल की बहुत सारी विशेषताएं हैं, जैसे कि ये बल माध्यम पर निर्भर नहीं करता, मतलब दो पिंडों के बीच में कौन सा माध्यम है इस पर यह बल निर्भर नहीं करता, और ना ही ये बल किसी अन्य पिंड की उपस्थिति पर निर्भर करता है। साथ ही हमने देखा यदि दो पिंड हैं तो ये दोनों ही पिंड एक दूसरे को अपनी ओर आकर्षित करेंगे और इस बल और इस आकर्षण बल का मान बराबर होगा तथा एक दूसरे के विपरीत होगा। और न्यूटन की गति के दूसरे नियम से हम देखें तो F बराबर होता है m into ए, और यदि पिंडों का द्रव्यमान बहुत अधिक हुआ उस कंडीशन में हम देखेंगे कि त्वरण का मान कम होगा। तो यूँ कह सकते हैं कि ये जो भारी पिंड होंगे इनके बीच में यदि आकर्षण बल कार्य करता है तो हम सोच रहे होंगे कि आकर्षण बल कार्य करेगा तो इन पिंडों को अपनी ओर खींचेगा। ये तो जाहिर सी बात है कि आकर्षण बल काम करेगा तो पिंडों को अपनी ओर खींचेगा, और पिंडों को जब अपनी ओर खींचेगा तो पिंडों में त्वरण भी उत्पन्न होगा। लेकिन जब पिंडों का द्रव्यमान बहुत अधिक हुआ, जैसे हम यहाँ पर खगोलीय पिंडों की बात कर रहे हैं, सूरज, तारों की, ग्रहों की, तो इनका द्रव्यमान बहुत अधिक होता है। तो इस स्थिति में हम देखें तो जो इनसे उत्पन्न होने वाला त्वरण है वो बहुत ही कम होगा, यूँ कहें कि इस त्वरण का मान नगण्य होगा। साथ ही हम देखते हैं कि ये जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो बिंदु द्रव्यमानों के लिए सत्य है, यानी कि बड़े पिंडों की बात करते हैं। उस कंडीशन में हम आ, सारे पिंडों के द्रव्यमान को एक बिंदु पर केंद्रित मान लेते हैं, यानी कि उस पिंड का द्रव्यमान केंद्र लेते हैं। तब यह बल दोनों पिंडों के द्रव्यमान केंद्र को जोड़ने वाली रेखा पर कार्य करता है, या यूँ कह सकते हैं कि यह नियम इस सिद्धांत पर लागू होता है कि दोनों द्रव्यमान बिंदु वस्तुएं हैं, और ये मान के चलते हम लोग कि इन दोनों पिंडों का द्रव्यमान इनके द्रव्यमान केंद्र पर ही केंद्रित हो गया है। और इस प्रकार हम यूँ कह सकते हैं कि गुरुत्वाकर्षण बल एक केंद्रीय बल है, यानी कि ये दो पिंडों के केंद्र को जोड़ने वाली रेखा पर ही कार्य करता है। और इस प्रकार हम यूँ भी कह सकते हैं कि गुरुत्वाकर्षण बल एक स्फेरिकल सिमेट्री को लागू करता है।
साथ ही हम देखते हैं कि गुरुत्वाकर्षण बल संरक्षी बल है और ये अध्यारोपण के सिद्धांत का पालन करता है। साथ ही हम देखें कि गुरुत्वाकर्षण बल सदैव आकर्षण बल होता है। यह पिंड की प्रकृति पर, आकृति पर, उसके आकार पर निर्भर नहीं करता, ये बीच के माध्यम पर नहीं निर्भर करता, ये सदैव एक पिंड को अपनी ओर आकर्षित ही करता है। साथ ही हम सूत्र से देखें, F बराबर होता है G M one M two upon R square, यानी कि इस बल का मान दो पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल पर निर्भर कर रहा है और दोनों पिंडों के द्रव्यमान यदि बहुत अधिक हुए तो इस आकर्षण बल का मान भी अधिक होगा। लेकिन जब हम हल्के पिंडों की बात करें तो ये आकर्षण बल भी कम होगा। इसलिए जब हम गुरुत्वाकर्षण बल की बात करते हैं तो जनरली हम चाँद, तारे, ग्रह, उपग्रहों की बातें ही करते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि ये जो गुरुत्वाकर्षण बल है केवल इन्हीं भारी पिंडों के बीच ही कार्य करता है। यदि आप अपने क्लासरूम में रखे दो चेयर्स को भी देखें तो इन दोनों चेयर्स के बीच में भी गुरुत्वाकर्षण बल कार्य कर रहा है। एक चेयर दूसरी चेयर को अपनी ओर खींच रहा है तो दूसरा वाला चेयर भी पहले वाली चेयर को अपनी ओर उतने ही आकर्षण बल से आकर्षित करेगा, मतलब अपनी ओर खींचेगा। लेकिन हम उस आकर्षण बल को अनुभव नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि इन दोनों चेयर का द्रव्यमान बहुत ही कम है। यदि हम इसको पृथ्वी या सूरज की तुलना में कंपेयर करें तो इसका द्रव्यमान बहुत ही कम है, तो इनके बीच में जो आकर्षण बल कार्य करता है वो भी नगण्य होता है। पर जैसे जैसे हम द्रव्यमान बढ़ाते जाते हैं, यानी कि भारी द्रव्यमान वाली वस्तुओं की बात करते हैं, तो ये आकर्षण बल का मान भी बढ़ते जाता है। ये एक नोटिसेबल राशि हो जाती है। और ये जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो प्रकृति में जितने भी बल देखने को मिलते हैं उन सब में से सबसे वीक फोर्स है, क्षीण बल होता है। बच्चों, जब भी हम गुरुत्वाकर्षण बल की बात करते हैं या चर्चा करते हैं गुरुत्वाकर्षण की, तो हमारे दिमाग में एक स्केच आ जाता है ब्रह्मांड का या पृथ्वी का। लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो गुरुत्वाकर्षण बल है किसी भी दो वस्तु के बीच में कार्य करता है। मान लीजिए हम दो आवेशित कण लेते हैं, ये दोनों आवेशित कणों के बीच में भी गुरुत्वाकर्षण बल कार्य करता है, लेकिन इस गुरुत्वाकर्षण का बल का मान इन आवेशित कणों के, के लिए बहुत ही कम होता है। जब हम दो आवेशित कणों की बात करते हैं तो उनके बीच में स्थिर वैद्युत बल लगता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, और इस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के कारण हम देखते हैं समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित कर देते हैं, जबकि विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। और ये स्थिर वैद्युत आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का मान बहुत ही अधिक होता है यदि हम कंपेयर करें उसे गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना में।
और इस गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना यदि स्थिर विद्युत बल से करें तो ये स्थिर विद्युत बल का 10 to the power minus forty three गुणा होता है। अब सोच लीजिए ये राशि कितनी कम है। और इसीलिए जब हम आवेशित कण की बात करते हैं तो गुरुत्वाकर्षण बल की कहीं चर्चा ही नहीं कर पाते, क्योंकि 10 to the power minus forty three गुणा मतलब आप सोच लीजिए ये एकदम नेग्लिजिबल राशि है, मतलब हम इसको ज़ीरो ही मान के चलते हैं। और इसीलिए दो आवेशित कणों के बीच में हम केवल स्थिर विद्युत बल की ही गणना करते हैं। और इस प्रकार बच्चों हमने इस गुरुत्वाकर्षण बल की बहुत सारी विशेषताएं देखी। न्यूटन ने इस गुरुत्वाकर्षण बल की का जो सूत्र ज्ञात किया था वो केपलर्स के नियम के आधार पर किया था। तो आइए बच्चों हम देखते हैं कि केपलर्स के नियम के आधार पर हम किस प्रकार न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम की व्युत्पत्ति कर सकते हैं। तो एक बार रिकॉल करते हैं हम केपलर्स के ग्रहों की गति का नियम। हमने पहले नियम से जाना था कि सारे ग्रह सूर्य के चारों ओर वृत्ताकार पथ पर नहीं बल्कि दीर्घवृत्त में गति करते हैं। दूसरा नियम ये कहता है कि जब कोई ग्रह सूर्य के चारों ओर गति करता है तो उसका क्षेत्रीय वेग नियत रहता है। और तीसरा नियम ये कहता है कि आ, उसके परिक्रमण काल का वर्ग उसके औसत दूरी के घन के समानुपाती होता है। अब हम इन तीनों नियमों के आधार पर ही न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम की व्युत्पत्ति करते हैं। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम की व्युत्पत्ति करने के लिए हम ये मान के चलेंगे कि सूर्य के चारों ओर पृथ्वी दीर्घवृत्त में नहीं बल्कि वृत्ताकार पथ पर गति कर रहे हैं। वैसे बुध और मंगल इन दोनों ग्रहों को छोड़कर बाकी सारे ग्रह सूरज के चारों ओर लगभग वृत्ताकार पथ पे ही गति करते हैं। यदि हम मान के चल रहे हैं कि पृथ्वी एक दीर्घवृत्त में गति कर रही है तो इसके दो एक्सिस होंगे, एक मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस, और इन दोनों का अनुपात यानी कि बी अपॉन ए वो point nine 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 eight six होता है, मतलब लगभग एक के बराबर, या यूँ कहें कि मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस दोनों लगभग बराबर ही होते हैं। तो ये मान के चल सकते हैं हम कि पृथ्वी भी एक वृत्ताकार पथ पे ही सूरज के चारों ओर गति कर रही है। तो इस प्रकार हम न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण की व्युत्पत्ति करने के लिए सबसे पहले तो हमने केपलर के पहले नियम में थोड़ा सा करेक्शन कर लिया और ये मान लिया कि सारे ग्रह लगभग वृत्ताकार पथ पर ही गति कर रहे हैं और इस वृत्ताकार पथ की त्रिज्या आर है। मान लीजिए हमने आ, सूरज का द्रव्यमान m लिया है और इसके चारों ओर एक ग्रह गति कर रहा है जिसका द्रव्यमान m है और इसके वृत्ताकार पथ की त्रिज्या r है।
इस ग्रह को इस सूरज के चारों ओर एक चक्कर लगाने में टी समय लगता है, यानी कि टी इस ग्रह का परिक्रमण काल है। और यह ग्रह वी रेखीय चाल से इस सूरज के चारों ओर गति कर रहा है। और यह भी मान लेते हैं ओमेगा इस ग्रह का कोणीय चाल है। अब केपलर का दूसरे नियम से हमने देखा कि इस ग्रह का इस सूरज के चारों ओर गति करते समय क्षेत्रीय चाल नियत रहता है। इसका मतलब इस ग्रह ने सूरज के चारों ओर गति करते समय इक्वल समय में इक्वल एरिया कवर किया होगा, और यदि इसका क्षेत्रीय चाल नियत होगा, इसका मतलब ये है कि इसका रेखीय चाल भी नियत होगा, और इसीलिए हमने इस ग्रह के रेखीय चाल को v लिखा है। अब ये ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहा है और हम जानते हैं कि कोई भी वस्तु यदि वृत्तीय मार्ग पर गति करती है तो उस वृत्तीय मार्ग पर गति करने के लिए उसे केंद्र से एक बल प्राप्त होता है, जिसे हम अभिकेंद्र बल कहते हैं। तो यह बल निश्चित रूप से इस ग्रह को इस केंद्र से प्राप्त होगा, यानी कि इस सूरज से प्राप्त होगा, क्योंकि सूरज यहाँ पर इस वृत्तीय कक्ष के केंद्र पर स्थित है। और यह अभिकेंद्र बल होगा F equal to M V square upon R. हम जानते हैं रेखीय वेग और कोणीय वेग में संबंध होता है v equal to omega r, और कोणीय वेग और परिक्रमण काल t में संबंध होता है omega equal to two pi upon T. तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं v equal to two pi r upon T, और यह मान इस सूत्र में रखने पर हमें मिलेगा F equal to m, v के स्थान पर लिखूंगे two pi r upon T का स्क्वायर अपॉन are. अब स्क्वायर कर देते हैं हम इस राशि का और इसको हल करते हैं तो हमें मिलेगा F equal to four pi square upon T square R square M upon R. यहाँ से एक एक आर कैंसिल हो जाएगा तो हमें मिलेगा F equal to four pi square upon T square into M R. अब केपलर के तीसरे नियम से हम जानते हैं कि टी स्क्वायर समानुपाती होता है आर क्यूब के, जहां आर, अ, केपलर के नियम में हमने देखा था कि औसत त्रिज्या थी, पर यहाँ पर हमने इस ग्रह का जो पथ है वो वृत्तीय माना है, तो यहाँ पर आर हम त्रिज्या ही लेंगे।
और समानुपातिक नियतांक लगाने पर T square equal to K R cube हो जाएगा। तो हम टी स्क्वायर बराबर के आर क्यूब यह मान इस समीकरण में रखते हैं तो हमें मिलेगा F equal to four pi square M R upon K R cube. यहाँ से एक एक आर कैंसिल हो जाएंगे तो हमें मिलेगा F बराबर four pi square M upon K R square. अब इस सूत्र में हम देखें तो फोर पाई स्क्वायर अपॉन के ये नियतांक है। इन सारे नियतांक के बदले हम एक अलग से नियतांक लिख सकते हैं और इसीलिए हम लिख सकते हैं F समानुपाती है m upon are square के, जहां पर m ये ग्रह का द्रव्यमान था और r इस ग्रह की सूरज से दूरी थी। तो इस प्रकार हम इस सूत्र से देख रहे हैं कि इन दोनों के बीच में जो बल कार्य कर रहा है वो व्युत्क्रमानुपाती है इन दोनों के बीच की दूरी के वर्ग से। इसका मतलब यहाँ पर न्यूटन का नियम फॉलो हो रहा है। और इस सूत्र से हम देखें तो प्रत्येक ग्रह पर यह बल सूर्य की ओर कार्य कर रहा है, क्योंकि ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं और चक्कर लगाने के लिए अभिकेंद्र बल हमेशा केंद्र से प्राप्त होता है और इसकी दिशा हमेशा केंद्र की ओर होती है। तो ये जो बल हमने ज्ञात किया है इसकी दिशा भी सूर्य की ओर होगी। साथ ही हम देखें कि यह निर्भर कर रहा है ग्रह के द्रव्यमान पर, ये ग्रह के द्रव्यमान के समानुपाती है और यह सूरज और ग्रह के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है। पर इस पूरे सूत्र में देखें हम तो इस बल का स्रोत सूर्य ही है, क्योंकि ग्रह को इस सूर्य के चारों तरफ घुमाने के लिए जो पर्याप्त अभिकेंद्र बल है वो सूरज से ही प्राप्त हो रहा है। लेकिन इस सूत्र में m और r ये दोनों तो ग्रह पर निर्भर कर रहे हैं। M ग्रह का द्रव्यमान है और r सूरज से ग्रह की दूरी पर है। मतलब इस सूत्र को हम देखें F equal to four pi square m upon K R square. यहाँ पर एक ऐसा पैरामीटर भी होगा जो सूरज पर निर्भर कर रहा होगा और वह पैरामीटर है फोर पाई स्क्वायर अपॉन के, और यह पैरामीटर निश्चित रूप से सूरज के द्रव्यमान पर ही निर्भर कर रहा होगा, क्योंकि जब हम अभिकेंद्र बल की बात कर रहे हैं तो उसका स्रोत सूर्य ही है। तो इस सूत्र में एक पैरामीटर निश्चित रूप से ऐसा होगा जो सूरज के द्रव्यमान पर निर्भर कर रहा होगा। तो हम लिख सकते हैं फोर पाई स्क्वायर अपॉन के समानुपाती है m के। तो इस प्रकार इस सूत्र को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, F समानुपाती है m m upon R square, जहाँ कैपिटल M हमने सूरज का द्रव्यमान लिया है स्मॉल एम हमने ग्रह का द्रव्यमान लिया है और आर इन दोनों के बीच की दूरी है। और यही न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम है, जिसके अनुसार किन्हीं भी दो पिंडों के बीच में लगने वाला बल उनके द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती होता है और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इस प्रकार हमने केपलर के तीनों नियम के आधार पर न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम की व्युत्पत्ति की। इस प्रकार न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम केपलर की ग्रहों की गति के नियमों से संबंधित है। तो केपलर की ग्रहों की गति के नियम भी न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम से संबंधित होने चाहिए। तो आइए अब हम केपलर के तृतीय नियम की उत्पत्ति गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम से करते हैं। इसके लिए भी हम यह मान के चलते हैं कि सूरज के चारों ओर कोई ग्रह इलिप्टिकल ऑर्बिट में नहीं बल्कि सर्कुलर ऑर्बिट में गति कर रहा है। मान लीजिए हमने सूर्य लिया है, इसका द्रव्यमान हम m से दर्शा रहे हैं और इसके चारों ओर सर्कुलर पाथ पर एक ग्रह गति कर रहा है। इसकी त्रिज्या r है, या यूँ कहे कि यह ग्रह सूरज से r दूरी पर स्थित है। अब इस ग्रह को इस सूरज के चक्कर लगाने में मान लीजिए t समय लगता है, तो हम यूँ कह सकते हैं कि t इस ग्रह का परिक्रमण काल है। मान लीजिए इस ग्रह का रेखीय वेग हम v से दर्शा रहे हैं और कोणीय वेग ओमेगा है। अब न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार इन दोनों ही पिंडों के बीच में लगने वाला आकर्षण बल F बराबर G M M upon R square होगा। इसे हम समीकरण एक दे देते हैं। अब चूंकि यह ग्रह इस सूर्य के चारों ओर वृत्तीय गति कर रहा है और हम जानते हैं कि किसी भी कण को वृत्तीय गति करने के लिए केंद्र से अभिकेंद्र बल प्राप्त होता है और इस अभिकेंद्र बल का सूत्र होता है F equal to M V square upon R. यहाँ पर m इस ग्रह का द्रव्यमान है, क्योंकि यह ग्रह वृत्तीय गति कर रहा है तो इस पर लगने वाला अभिकेंद्र बल को हम समीकरण दो से दर्शाते हैं। अब इस कंडीशन में हम देखें कि ग्रह सूर्य के चारों ओर गति कर रहा है, इन दोनों के बीच में आकर्षण बल कार्य कर रहा है और यह आकर्षण बल ही इस ग्रह को सूर्य के चारों ओर घुमा रहा है, यानी यह गुरुत्वाकर्षण बल ही इस ग्रह को सूर्य के चारों ओर गति करने के लिए पर्याप्त अभिकेंद्र बल दे रहा है।
तो हम इन दोनों समीकरणों को देखें तो इन दोनों समीकरणों से हम अभिकेंद्र बल का मान गुरुत्वाकर्षण बल के बराबर लिख सकते हैं। तो हम लिखेंगे m v square upon r equal to G M M upon r square. यहाँ से एक एक आर कैंसिल कर देंगे, दोनों पक्षों से इस ग्रह का द्रव्यमान भी कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास बचेगा v square equal to G M upon r. अब रेखीय वेग और कोणीय वेग में संबंध होता है v equal to omega r और ओमेगा बराबर होता है टू पाई अपॉन टी। तो हम लोग लिख सकते हैं v is equal to two pi r upon t और यह मान v के स्थान पर लिखेंगे हम तो होगा two pi r upon t का स्क्वायर बराबर जी एम अपॉन are. यहाँ वर्ग करेंगे तो हमें मिलेगा four pi square r square upon t square बराबर जी एम अपॉन are. इसको और सरल करते हैं, हम एक पक्ष में टी स्क्वायर का मान रखते हैं, बाकी सारी राशियों को हम दूसरे पक्ष में ले जाते हैं। तो सरल करने पर हमें मिलेगा t square equal to four pi square r cube upon G M. अब इस सूत्र में हम देखें फोर नियतांक है, पाई नियतांक है, जी यानी कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियंक नियतांक ये भी एक नियतांक है, और एम यानी कि सूरज का द्रव्यमान ये भी नियतांक है। इन सारे नियतांकों को हम एक आ, अलग नियतांक के रूप में व्यक्त करते हैं, इसे हम के से दर्शाते हैं और इस समीकरण को हम इस प्रकार लिख सकते हैं टी स्क्वायर समानुपाती है आर क्यूब के, और यह केपलर का तृतीय नियम है। इसके अनुसार सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हुए किसी भी ग्रह का परिक्रमण काल का वर्ग उसकी औसत त्रिज्या के घन के समानुपाती होता है। तो इस प्रकार बच्चों हमने न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम से केपलर के तृतीय नियम की व्युत्पत्ति की है।